यह है huge ships versus monster waves और आप देख रहे हैं how everything works. Number one, सोलह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को उत्तरी सागर की ओर सफर कर रहा यह ऑयल टैंकर जो कि साठ फीट ऊंची विशाल समुद्री लहरों के चपेट में आ जाता है। नंबर टू, कोशिश। Number three, Gulf of Mexico से करीब तीन सौ बीस किलोमीटर की दूरी पर रात के समय सप्लाई वेसल एक हरिकेन की चपेट में आ जाता है, जिसकी रफ्तार करीब दो सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा दर्ज की गई। नंबर फोर, जनवरी दो हज़ार बीस को फ्रांस से स्पेन की ओर जा रहा यह M V Columbus cruise ship अचानक विशाल समुद्री लहरों में फंस जाता है। समुद्र का यह इलाका पुराने समय से ही अपनी खतरनाक लहरों के लिए बदनाम है। नंबर फाइव, अक्टूबर दो हज़ार तेरह को उत्तरी सागर में एंटवर्प की ओर जा रहे इस ऑयल टैंकर का सामना इन दिल दहला देने वाली समुद्री लहरों से होता है। करीब दो घंटों तक यह शिप इन समुद्री लहरों में फंसा रहता है। आज का एपिसोड यहीं खत्म होता है। फिर मिलेंगे how everything works के एक नए एपिसोड में।